आपक पुस्था उसका एक पंजा एक पंजा उसकी कमर पे था साम की और दूसरा उसकी बिल्कुल सर के उपर से उसने पकड़ वा था बिल्कुल उचीत तरह जिस तरह जिन्दीगी ने हमें पकड़ा हुए घर्दर इलाते हैं नहीं मुड़ते ही कमर जीदी करने का वक्त नहीं दे ली ऐसा ही है न तो उसको लेकर हवा में उड़ गई थोड़ी देर के बाद उसको महसूस हुआ कि ये मुड़ मुड़ा के मुझे कसने की कोशिश कर रहा है ये मुझे अपने आपको चुरानी की कोशिश कर रहा है तो उसने हजारों फिट की बलंदी पे उसको अपने क्रीब करके कहा अगर तुन ने अपना जहर सही इस्तमाल करना सीख लिया होता तो आज मेरे पंचों में नहोती और हजारों फिटित खंदी से उसको छोड़ दिया और उसको कहा अगर गिर के बच जाओ तो इगली बार अपने जहर सही कि इस्तमाल करना, सीगना दा कि दुपारा कि सी चील के फंचरो बेना आचा